एक बस 50 मीटर में एक दूरी तय करने के लिए 60 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती है। यात्रा को 20 मिनट तक 20 मिनट तक कम करने के लिए बस को किस गति से चलना होगा? अगर बस 50 मिनट में 60 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से ट्रेवल करती है तो एक्चुअल डिस्टेंस इसने कितना ट्रेवल किया होगा? 50 गुना साठ, और ये मिनट में तो इसको घंटा में करेंगे, ये कितना हो जाएगा? 50 किलोमीटर। तो टोटल डिस्टेंस कितना हो गया? 50 किलोमीटर। इसे 20 किलोमीटर 20 मिनट तक कम हमें समय करना है तो कितना स्पीड चाहिए? तो जाएगा 50, टाइम कितना है 20, और टाइम को घंटा में चेंज करेंगे बटे में 60, तो हो जाएगा यानी कि स्पीड इक्वल्स टू पचास इंटू साठ बटे में बीस, बीस तीन साठ यानी कि डेढ़ सौ किलोमीटर प्रति घंटा। तो हमें 20 मिनट तक कम करने करेंगे अगर टाइम को, तो हमें बस को 150 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ाना पड़ेगा। Option number A.